दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल SSC ASPIRANT SAWAN में। इस वीडियो में SSC MTS 2023 के लिए जीके के क्वेश्चन करने वाले जो प्रीवियस ईयर 2021 के हो, जो Total 42 शिफ्ट में कंडक्ट हुए थे। इससे पहले मैंने 6 से 7 शिफ्ट का जीके का क्वेश्चन करा दिया है जिसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। और प्रीवियस ईयर जीके के एसएससी के एग्जाम जितने हुए, जैसे CGL, CHSL, CPO, MTS, steno, सभी के एग्जाम जितने हुए सभी का जीके का प्लेलिस्ट बना हुआ है और वो सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्योंकि देखिए आप एमटीएस में सिलेक्शन तो जीके और इंग्लिश से ही होने वाला है, तो आपको इस पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत बेहतर होगा, इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करके ही जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। और जो लोग नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस चैनल पर प्रीवियस ईयर रीजनिंग के सोल्यूशन और static gk GK के क्वेश्चन मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्पंज प्राणी जगत के डैश संघ से संबंध रखता है। किससे संबंध रखता है? पोरीफेरा से संबंधित रखता है। स्पंज प्राणी जगत के पेरीफेरा से संबंधित है। Which of the following is a dance form from the state of Uttarakhand? यानी उत्तराखंड का कौन सा लोक नृत्य है? चोलिया नृत्य जो है उत्तराखंड में मनाया जाता है। चोलिया नृत्य कहाँ का है? उत्तराखंड का है। उसके बाद आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय पर्व को मनाने के दौरान मक्खन, दही इत्यादि से भरी मटकी को जमीन से ऊपर टांग दिया जाता है? लोग मानव पिरामिड बनाकर इसे तोड़ने का प्रयास करते हैं। जन्माष्टमी का पर्व, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। भारतीय संविधान का भाग डैश संविधान संशोधन से संबंधित है। भाग 20 जो है संविधान संशोधन से संबंधित है, जो अनुच्छेद 368 में है। भारत सरकार ने किस वर्ष संसद के एक अधिनियम द्वारा पहला म्यूचुअल फंड आरंभ किया था? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में पहला म्यूचुअल फंड आरंभ किया गया था। गंगा और सोन जैसी नदियां प्राचीन भारत में महाजनपद डैश से होकर बहती है। मगध महाजनपद से होकर बहती है गंगा और सोन जैसी नदियां। डैश एक उपकरण है जिसका उपयोग विद्युत सर्किट में दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर के मापने के लिए किया जाता है। वोल्ट मीटर का प्रयोग विद्युत के यहाँ पर किसका मापन किया जाता है? विभवांतर का मापन के लिए वोल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है। ह्यूमस मृदा के किस भाग में पाया जाता है? ह्यूमस मृदा ए क्षेत्र यानी कि ए होरिजन में पाया जाता है ह्यूमस मृदा। The United Nation Sustainable Development Goal six strives to ensure ability and sustainable management of water and sustainable to for all. आँख की पुतली का आकार डैश द्वारा नियंत्रित किया जाता है। पुतली के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। आइरिस यानी कि आइरिस के द्वारा आँख की पुतली का आकार जो है आइरिस के द्वारा या पुतली के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। प्राचीन भारतीय पांडुलिपि आमतौर पर ताड़पत्रों या हिमालय में उगने वाले डैश के पेड़ की छाल पर लिखे जाते थे। भोज वृक्ष के छाल पर लिखे जाते थे। वनों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? किसी वन में पेड़ वनस्पति की सबसे ऊपरी परत बनाते, बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए, किसी वन में झाड़ियाँ वनस्पति की सबसे निचली परत बनाते, बिल्कुल गलत हो जाएगी क्योंकि झाड़ियाँ सबसे निचली परत नहीं होती है। वन जलवायु, जल चक्र और वायु गुणवत्ता को प्रभावित करता है, बिल्कुल सही है। वन मृदा को अपरदन को रोकते, बिल्कुल सही है, लेकिन सेकेंड वाला असत्य है।
भारतीय संविधान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं, यानी कि असत्य बताना है। यह सभी व्यक्तियों और समुदायों को किसी भी धर्म को धारण करने, अभ्यास करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता देता है, बिल्कुल सही है। इसके निर्माताओं ने एक धर्मनिरपेक्ष राज्य का मॉडल चुना, ये बिल्कुल सही है। यह राज्य के धर्म के मामलों में कोई कानून बनाने से रोकता है, बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि सभी का अपना अपना अधिकार है। यह धर्म के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है, बिल्कुल सही है। क्रिकेट खिलाड़ी जहीर खान को 2020 में डैश से सम्मानित किया गया था, पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। Which of the following statement about the city of Ahmedabad is not true, यानी कि अहमदाबाद के बारे में कौन सा कथन असत्य है। Ahmedabad is located on the bank of river Sabarmati, बिल्कुल सही है, क्योंकि साबरमती आश्रम के किनारे अहमदाबाद ठीक है। The first mill in Ahmedabad was establish in the year अठारह सौ पंचानवे, यही गलत हो जाएगा क्योंकि अहमदाबाद में जो पहला मिल बोला गया अठारह सौ पंचानवे स्थापित किया, बिल्कुल गलत है। Ahmedabad was often referred to as the Manchester of India, यानी कि मैनचेस्टर ऑफ इंडिया अहमदाबाद को कहा, बिल्कुल सही है। Ahmedabad is situated very close to cotton growing area, यानी कि जो सूती एरिया जो है यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो चलिए आगे देखते हैं। Which of the following is not a public sector insurance company, S B I life insurance जो है पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनी नहीं, यानी कि यही असत्य हो सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरातात्विक महत्व का एक पुरापाषाण स्थल है? होनासागी जो है भारतीय पुरातत्व का पुरापाषाण स्थल है। गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन डैश अक्षांशों के बीच स्थित है, टेन डिग्री नॉर्थ और तीस डिग्री नॉर्थ के अक्षांशों के बीच स्थित है गंगा और ब्रह्मपुत्र बेसिन। डैश कुर्ग के कोडव समुदाय का फसल पर्व है, पुट्टारी जो है कुर्ग के कोडव समुदाय का एक फसल पर्व है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद संतावन में कहा गया है कि एक व्यक्ति जो राष्ट्रपति के पद पर है या पहले इस पर पद पर रह चुका है, इस संविधान के अन्य प्रावधानों के अधीन है, वह इस पद पर फिर से चुनाव के लिए पात्र होगा, बिल्कुल सही है। Which of the following is a book by Lewis Carroll, यानी कि कौन सी पुस्तक लेविस कैरोल द्वारा लिखी गई है? एलिस एडवेंचर इन वंडरलैंड, ये पुस्तक जो है लेविस कैरोल द्वारा लिखा गया है। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। दो महाकाव्य रघुवंशम और कुमार संभवम डैश द्वारा रचित कृतियां हैं, कालिदास द्वारा रचित कृतियां हैं रघुवंशम और Kumar Sambhavam. European champions cup या हेनकेन कप किस खेल से संबंधित है? रग्बी से संबंधित है यूरोपीय चैंपियंस या ये हेनकेन कप जो दोनों जो है रग्बी से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस राज्य में कोयले के सबसे अधिक भंडार है? झारखंड में सबसे अधिक कोयले के भंडार हैं। एग्राफिया क्या होती है? लिखने की क्षमता की हानि जो है एग्राफिया होती है। दशहरा उत्सव के दौरान किया जाने वाला वीरागेज नृत्य राज्य के लोक नृत्यों में से एक विशेष स्थान रखता है। कर्नाटक राज्य में वीरागेज दशहरा उत्सव मनाया जाता है।
भारतीय सम्राट हर्ष की जीवनी हर्षचरितम हर्ष के कार्य डैश ने लिखा है। हर्षचरितम बाणभट्ट ने लिखा है। हर्षचरितम किसने लिखा है? बाणभट्ट ने लिखा है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व बेकिंग सोडा का घटक नहीं है? कैल्शियम जो है बेकिंग सोडा का घटक नहीं है। The golden threshold नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन थी? सरोजनी नायडू के द्वारा द गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक पुस्तक लिखा गया है। राजस्व प्राप्तियां और नॉन डेब्ट कैपिटल रिसिप्ट एनडीसीआर के योग और कुल व्यय के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? राजकोषीय घाटा कहा जाता है। पहली शताब्दी में गंगा नदी की बाढ़ के पानी को जोड़ने वाली जल संचयन प्रणाली किस स्थान पर थी? श्रृंगवेरपुर में थी। भारत का पहला अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र निम्नलिखित में से कौन सा था? हिक्की यानी कि द बंगाल गजट जो था भारत का पहला अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र था। विश्व व्यापार संगठन कब अस्तित्व में आया? उन्नीस सौ पंचानवे में विश्व व्यापार संगठन अस्तित्व में आया। अठारह सौ पचासी में हैजा का टीका निम्नलिखित में से किसने विकसित किया था? जेम जेमे फेरान ने हैजा का टीका का विकसित किया था। अठारह सौ पचासी ईस्वी में जैमे फेरान ने हैजा का टीका को विकसित किया था। भारतीय संविधान में राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से ली गई है? आयरलैंड के संविधान से ली गई। भारतीय संविधान में राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन की प्रक्रिया आयरलैंड से ली गई है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 360 में क्या प्रावधान है? वित्तीय आपातकाल जो है अनुच्छेद 360 में है और जो राष्ट्रपति शासन होता है 360 में है और आपातकाल तीन सौ बावन में है। अठारह सौ चौंसठ में वेद साम्राज्य निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया था? मद्रास में, अब चेन्नई में स्थापित किया गया था। अठारह सौ चौंसठ इसमें वेद समाज की स्थापना मद्रास में किया गया था। ऑर्निथोलॉजी किससे संबंधित है? पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस स्मारक को दक्खन का ताज के नाम से जाना भी जाना जाता है? बीबी के मकबरा को दक्खन का ताज के नाम से भी जाना जाता है। यूएस के चालीसवें राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में अपने देश के इतिहास की सबसे बड़ी टैक्स कटौती पर हस्ताक्षर किए। यह नीति किस आर्थिक सिद्धांत पर केंद्रित थी? लैफर कर्व पर आधारित थी। निक्टालोपिया, जिसे आम भाषा में रतौंधी के नाम से जाना जाता है, किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? विटामिन ए की कमी के कारण होता है। कौन सा रोग? रतौंधी है। इसको नाम ध्यान रख लीजिए, निक्टालोपिया जो है रतौंधी को ही कहा जाता है। सत्रहवीं लोकसभा की राज्यवार सूची के अनुसार लोकसभा में बिहार की कितनी सीटें आवंटित की गई थी? चालीस सीटें जो है लोकसभा के बिहार से आवंटित की गई थी। पैठनी साड़ी बुनाई उद्योग किस राज्य से संबंधित है? महाराष्ट्र से संबंधित है पैठनी साड़ी।
निम्नलिखित में से किस राजा के शासनकाल में कोणार्क का सूर्य मंदिर बना था? नरसिंह देव फर्स्ट के शासनकाल में कोणार्क का सूर्य मंदिर बना था। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करने वाले जलमार्ग की पहचान करें। टेन डिग्री चैनल यानी कि दस डिग्री चैनल जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। तो यहाँ पर पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। चलिए नेक्स्ट शिफ्ट के कंटिन्यू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। चलिए आगे देखते हैं। डैश व्यापक गमन के सिद्धांत के कार्यान्वयन के लिए 1824 ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह का नेतृत्व करने वाले पहले भारतीय शासकों में से एक थे। कित्तूर चेन्नम्मा ने व्यापगमन के सिद्धांत को कार्यान्वयन के खिलाफ 1824 ईस्वी में ब्रिटिश इंडिया कंपनी के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह किया था। किस आयोग ने सरकारी सेवाओं के सभी स्तरों में ओबीसी उम्मीदवार के लिए 27 परसेंट आरक्षण की सिफारिश किया था? मंडल आयोग ने ओबीसी को 27 परसेंट आरक्षण की सिफारिश किया था। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अंतर्गत केंद्र सरकार की नौकरियों में 10 प्रतिशत आरक्षण उन लोगों के लिए उपलब्ध है जिनकी परिवार की आय डैश से कम है, आठ लाख से कम है, जो ईडब्ल्यूएस के श्रेणी से आते हैं। In which of the following state is Bhitti Chitra, यानी कि भित्ति चित्र जो है फ्रेस्को पेंटिंग यानी कि पॉपुलर कहाँ पर है? भित्ति चित्र यानी कि हरियाणा में पॉपुलर है। कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच जल बंटवारे के पुराने मुद्दे को हल करने के लिए उद्देश्य से 1990 के जल विवाद न्यायाधिकरण से जुड़ी नदी कौन सी है? कावेरी जल विवाद ने आप लोग जरूर जानते होंगे, जो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है। Which part of flower is the sticky surface at the top of pistil traps and holds the pollen? Stigma. यहाँ पर पूछा गया फ्लावर का जो sticky surface at the top of pistil होता है उसे क्या कहा जाता है? स्टिग्मा कहा जाता है। लड़कों में बहुत बढ़ते कंठ कंठ को गले के बाहर निकले हुए एक भाग के रूप में देखा जा सकता है जिसे डैश कहा जाता है। एडम एप्पल कहा जाता है कंठ के गले के बाहर निकला हुआ भाग को। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के प्रावधान कब से प्रभावी हुआ? 20 जुलाई 2020 से प्रभावित हुआ। निम्नलिखित में से कौन सा ज्वारीय बंदरगाह है? कांडला जो है एक ज्वारीय बंदरगाह है जो कहाँ रहा, जैसे गुजरात में स्थित है। ऑस्कर पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय निम्नलिखित में से कौन है? भानु अथैया जो है उस ऑस्कर पुरस्कार पाने वाले पहली भारतीय महिला है। मणिपुर की इम्फाल घाटी डैश शिल्प का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। कोना शिल्प का एक महत्वपूर्ण केंद्र है मणिपुर का इम्फाल घाटी। In which year was the treaty of Salbai sign, यानी सालाबाई की संधि कब हुआ था? सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में सालाबाई की संधि हुआ था। लिटमस विलयन जो है बैगनी रंग का एक ऐसा रंजक रंजक होता है जिसे डैश वर्ग के एक पौधे को पौधे लीचेन से निकाला जाता है। थैलोफाइटा वर्ग के पौधे से निकाला जाता है। किस समाज सुधारक ने वर्ष अठारह सौ छियानवे में पूना में एक शैक्षणिक संस्थान हिंदू विधवा गृह की स्थापना किया? धोंडो केशव कर्वे ने एक हिंदू विधवा गृह की स्थापना किया था अठारह सौ छियानवे ईस्वी में पूना में।
Powada dance is performing art from the state, यानी कि पोवदा डांस कहाँ का है? महाराष्ट्र का है पोवदा डांस। भारत में दूसरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण धातुकर्म उद्योग कौन सा है? एल्युमिनियम उद्योग जो सर्वाधिक दूसरा उद्योग धातुकर्म उद्योग है। The best thing about is you शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? अनुपम खेर के द्वारा लिखी गई पुस्तक है the best thing about you is. निम्नलिखित में से किस टीम ने इंडियन सुपर लीग 2019-20 जीता? एटीके फुटबॉल क्लब ने इंडियन सुपर लीग 2019-20 जीत लिया। निम्नलिखित में से कौन पृथ्वी के महाद्वीपीय द्रव्यमान के मुख्य खनिज घटकों में से एक है? सिलिका जो है महाद्वीपीय द्रव्यमान के मुख्य खनिज घटकों में से एक है। निम्नलिखित में से किस तत्व में किसी अवयव की उच्चतम ऊष्मीय चालकता और उच्चतम प्रकाश परावर्तन होता है? चांदी में होता है, इसलिए इस सिल्वर को कहा जाता है चांदी को। Silver is a good conductor of metal. Which of the following is the largest cell in human body, यानी कि शरीर की सबसे बड़ी सेल कौन सी होती है? ओवम जो होती है शरीर की सबसे बड़ी सेल कोशिका होती है। भारतीय सेना ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद कराया और उसे केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में गोवा से पुर्तगालियों से आज़ाद कराया गया था। तो यहाँ पर पूरे पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। चलिए नेक्स्ट शिफ्ट पे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है? सुंदरवन रिजर्व वन जो है सबसे बड़ा क्या है? मैंग्रोव वन है। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, मैं इसमें करंट अफेयर का क्वेश्चन नहीं करा रहा हूँ क्योंकि ये करंट अफेयर दो हज़ार इक्कीस का है, इसलिए आप लोगों को कोई उपयोगी नहीं होगा, इसलिए करंट अफेयर के नहीं सिर्फ जीके और जीएस के ही क्वेश्चन कर रहे हैं। कृत्रिम फाइबर आसानी से आग पकड़ लेते हैं, परंतु अग्निशमन कार्मिकों की वर्दी को अग्नि प्रतिरोधी बनाने के लिए इस पर डैश प्लास्टिक की कोटिंग की जाती है, मेलामाइन प्लास्टिक की कोटिंग की जाती है। निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई चंद्रमा नहीं है? शुक्र और बुध और शुक्र का कोई चंद्रमा नहीं है। निम्नलिखित में से किस टीम ने उन्नीस सौ पचहत्तर में पहला क्रिकेट विश्व कप जीता था? वेस्ट इंडीज ने पहला क्रिकेट विश्व कप उन्नीस सौ पचहत्तर में जीता था। Who among the following is the author of the book the Testaments के लेखक कौन है? मार्गरेट अटवुड जो है द टेस्टमेंट्स के लेखक हैं। जनसंख्या भूगोल डैश की एक शाखा है, मानव भूगोल की एक शाखा है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद ने 25 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ के बाद भी आधिकारिक प्रयोजनार्थ अंग्रेजी के निरंतर उपयोग के लिए संसद को कानून बनाने का अधिकार दिया? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस तीन के तहत कानून बनाने का अधिकार दिया। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन अंकटाड के अनुसार भारत दो हज़ार उन्नीस में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई का डैश सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था, नौवां सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था। निम्नलिखित में से कौन सा रोग कारक एड्स के प्रचार के प्रसार के लिए उत्तरदायी है? विषाणु जो है एड्स के प्रसार के लिए उत्तरदायी है। प्रत्येक वर्ष उनतीस जून को डैश की जयंती के उपलक्ष्य में भारत का सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। पीसी महानोलोबिस महानोलोबिस की जयंती मनाया जाता है उनतीस जून को।
निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? महानदी जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है। निम्नलिखित में से कौन सा दो राष्ट्र फीफा आईफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जो है यहाँ पर दो राष्ट्र जो है फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग यानी कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छः ईस्वी में निम्न से किस स्थान पर किया गया था? ढाका में किया गया था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छः, इसको भी ध्यान रख लीजिए और ढाका को भी ध्यान रखिए क्योंकि ये दोनों पूछा जाता है। पक्की मिट्टी यानी कि टेराकोटा के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध विष्णुपुर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? विष्णुपुर जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकीय संरचना प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी होती है? राइबोसोम जो है प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी होती है। किशोरी आमोनकर का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से था? भारतीय शास्त्रीय संगीत से था किशोरी आमोनकर का संबंध। Human development report is published by यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। प्लेग्रा रोग विटामिन डैश की कमी से होता है। विटामिन बी थ्री के कारण प्लेग्रा रोग हो जाता है जिसे नियासिन भी कहा जाता है। भारतीय संविधान के अनुसार ऐसे अधिकतम कितने राज्य जहां केवल एक ही व्यक्ति को राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? ऐसी कोई भी राज्य नहीं है जो उसमें केवल एक ही व्यक्ति को राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। निम्नलिखित में से किसे वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनचालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस को चुना गया था। निम्नलिखित में से कौन सी लिपि सभी आधुनिक भारतीय लिपियों की जननी मानी जाती है? ब्राह्मी लिपि को सभी लिपियों की जननी माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कश्मीर के इतिहास का सबसे विस्तृत विवरण देता है? राजतरंगिणी जो है कश्मीर के इतिहास का सबसे विस्तृत विवरण देता है और ये किसकी किसकी पुस्तक है? कल्हण की पुस्तक है राजतरंगिणी। तो चलिए नेक्स्ट की कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पच्चीस क्वेश्चन हो चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, गांधी जी ने डैश को करो या मरो का प्रसिद्ध भाषण दिया था। आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को करो या मरो का प्रसिद्ध भाषण दिए थे महात्मा गांधी। भारत के संविधान के भाग डैश में देश के भीतर व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता का प्रावधान है। भाग तेरह में है देश के भीतर व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता का प्रावधान। The clean note policy was announced by the Reserve Bank of India, यानी कि जो क्लीन नोट पॉलिसी जो है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कब प्रकाशित या पब्लिश किया गया था? उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में स्थापित किया गया था। साइमन आयोग के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान लगी चोटों से डैश की मृत्यु हो गई थी। लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। Boy tales of childhood dash की आत्मकथा पुस्तक है। रोल्ड डाहल की पुस्तक है the boy tales of childhood.
डैश का निरपेक्ष अपवर्तनांक टू पॉइंट फोर्टी होता है। हीरे का निरपेक्ष अपवर्तनांक टू पॉइंट फोर टू होता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक ओलंपिक स्पर्धा नहीं है? करतबी जिम्नास्टिक जो है ओलंपिक स्पर्धा नहीं है। ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक बिल्कुल है, कलात्मक जिम्नास्टिक ये भी है, लयबद्ध जिम्नास्टिक है, लेकिन करतबी जिम्नास्टिक ये नहीं है। राठवा नी घेर गुजरात की राठवा जनजाति द्वारा डैश के अवसर पर किया गया एक नृत्य है। होली के अवसर पर किया गया एक नृत्य है। निम्नलिखित में से कौन सा बांध मध्य प्रदेश में स्थित है? तवा बांध जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। डैश बेसिन का लगभग 50 परसेंट भाग महाराष्ट्र में स्थित है। गोदावरी का, गोदावरी बेसिन का लगभग 50 परसेंट भाग महाराष्ट्र में स्थित है। भारत में राष्ट्रीय जलमार्ग वन निम्न से कौन सा शामिल करता है? गंगा भाग, भागीरथी हुगली नदी का हल्दिया इलाहाबाद खंड से शामिल करता है। पंडित मदन मोहन मालवीय को डैश के नारे को लोकप्रिय बनाने का श्रेय जाता है। सत्यमेव जयते के नारे को लोकप्रिय बनाने का श्रेय पंडित मदन मोहन मालवीय को जाता है। Which of the following is not a part of the hind brain, यानी कि हिंड ब्रेन का कौन सा हिस्सा नहीं है? हाइपोथैलेमस जो है हिंड ब्रेन का हिस्सा नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत दिया गया है? यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, बिल्कुल सही है। यकृत पित्त स्रावित करता है, बिल्कुल सही है। यकृत लाल भूले रंग, भूरे रंग का होता है, बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पर देखिए यकृत बाईं ओर से उदर के ऊपरी हिस्से में होता है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि देखिए उदर के यहाँ पर बाईं तरफ नहीं दाईं तरफ हो जाएगा, दाईं तरफ जो है ऊपरी हिस्से में होता है। निम्नलिखित में से किस सूक्ष्म जीव के कारण हैजा फैलता है? जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया के कारण हैजा फैलता है। अवध किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? 1920 ईस्वी में अवध किसान सभा का गठन हुआ था। इसको ध्यान रख लीजिए, ये बार बार पूछा जाता है, इसलिए अवध किसान सभा गठन कब किया गया था? 1920 ईस्वी में किया गया था। निम्नलिखित में से किस पर्यावरणविद ने 2015 में स्टॉकहोम जल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? राजेंद्र सिंह को स्टॉकहोम जल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और राजेंद्र सिंह को वाटर मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए आप इस क्वेश्चन को स्टार लगा लीजिएगा। माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम 2007 द्वारा निम्नलिखित में से डैश को बच्चों की परिभाषा में शामिल नहीं किया गया है। अवयस्क बेटे को शामिल नहीं किया गया है। डैश हर साल फरवरी में शिल्प ग्राम में मनाया जाता है। ताज महोत्सव जो है हर साल फरवरी में शिल्प ग्राम में मनाया जाता है। सभी एसिड धातुओं के साथ अभिक्रिया पर डैश गैस उत्पन्न करते हैं, हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा महल तिरुवनंतपुरम में स्थित है? कन्नकुल पैलेस जो है ये तिरुवनंतपुरम में स्थित है। कनकन्नू पैलेस जो है कहाँ है? तिरुवनंतपुरम में स्थित है। उसके बाद आगे देखते हैं, यहाँ पर जुलाई 2020 में इंग्लिश, इंग्लिश इंग्लैंड की टेस्ट क्रिकेट टीम के कप्तान द्वारा निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को मिस्टर अतुल्य बताया गया था? बेन स्टोक्स को क्या बताया गया था? मिस्टर अतुल्य बताया गया था। तो चलिए नेक्स्ट में कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पूरा 25 क्वेश्चन हो चुका है।
देखिए बोलने में थोड़ा यहाँ पर मिस्टेक हो जाता है, इसके लिए दिल से सॉरी। चलिए आगे देखते हैं। पश्चिम बंगाल में इनमें से किस एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन यानी कि ईपीजेड की स्थापना की गई थी? फाल्टा जोन की स्थापना किया गया था पश्चिम बंगाल में। सिपाही विद्रोह किस वर्ष समाप्त हुआ था? अठारह सौ अंठावन ईस्वी में सिपाही विद्रोह समाप्त हो गया था और शुरुआत अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री ने उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में अखिल असम गण संग्राम परिषद के साथ असम समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? राजीव गांधी ने हस्ताक्षर किए थे। निम्नलिखित में से किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा का शीर्षक प्लेइंग it my वे है? सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा क्या है? Playing it my way. सूर्य के प्रकाश की लाल और हरे रंग की तरंग दैर्ध्य के अलावा महासागरों में जल के अणुओं द्वारा सूर्य के प्रकाश की अन्य कौन सी रंग की तरंग दैर्ध्य अवशोषित की जाती है? पीली रंग को अवशोषित किया जाता है। कलाकारों को प्रदर्शन कला में योगदान के लिए डैश में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दिया जाता है। उन्नीस सौ बावन ईस्वी से संगीत नाटक अकादमी की पुरस्कार दिया जाता है। स्वतंत्रता के बाद निम्नलिखित में से कौन किसी भी खेल में भारत का पहला विश्व चैंपियन था? विल्सन जोन था। विल्सन जोन्स जो था भारत का पहला विश्व चैंपियन था। निम्नलिखित में से कौन एक स्वपोषी ऑटोट्रोफ है? पौधा जो है एक स्वपोषी है। जनपद गीतें जिसमें बसवन्ना के वचन शामिल है डैश राज्य से संबंधित है, कर्नाटक राज्य से संबंधित है बसवन्ना गीत। निम्नलिखित में से कौन सा हमारे आहार का एक गैर पाचनीय भाग है जो पाचन तंत्र के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है? खाद्य रेशे जो है रफेज जो है ये हमारे पाचन के लिए जरूरी होता है। पाटकर चित्रकारी की अद्वितीय सांस्कृतिक प्रतीक है। झारखंड में की अद्वितीय संस्कृति प्रतीक है पाटकर चित्रकारी। स्वतंत्रता के बाद पहली बार भारत ने किस ओलंपिक खेल में पुरुषों की हॉकी स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था? लंदन ओलंपिक में जीता था। स्वतंत्रता के बाद पहली बार भारत ने किस ओलंपिक में पुरुषों की हॉकी स्पर्धा में स्वर्ण पदक कब जीता था? लंदन ओलंपिक में जीता था। वेटिंग फॉर ए वीजा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा वेटिंग फॉर ए वीजा पुस्तक लिखा गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह घोषणा करता है कि भारतीय संविधान 1950 के लागू होने से पहले भाग तीन के भाग तीन से असंगत सभी कानून शून्य माने जाएंगे? कि क्या माना जाएगा? यहाँ पर तेरह में घोषणा करता है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। जल तालिका के नीचे कठोर चट्टान की परतों के बीच जमा भूजल को किस नाम से जाना जाता है? जलभृत के नाम से जाना जाता है। जब चींटी काटती है तो यह त्वचा में अम्लीय तरल यानी कि फॉर्मिक अम्ल प्रविष्ट कर देती है। इसे बेअसर करने के लिए त्वचा पर निम्नलिखित में से क्या लगाया जाना चाहिए? नम बेकिंग सोडा लगाना चाहिए। जब चींटी काट लेती है तो नम बेकिंग सोडा लगाना चाहिए।
डैश नामक एक बृहद पेशी सीट छाती गुहा के तल का निर्माण करता है। डायफ्राम जो है, डायफ्राम नामक एक बृहद पेशी सीट जो है छाती गुहा का निर्माण करता है। निम्नलिखित में से किस वर्ष को मीठे पानी के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाया गया था? दो हज़ार तीन को मीठे वर्ष का अंतर्राष्ट्रीय पर्व मनाया गया था। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को निम्नलिखित में से किसकी उद्घोषणा के बाद यह घोषणा किया गया था कि अब से भारत एक राज्य सचिव के माध्यम से और ब्रिटिश सम्राट के नाम पर शासित होगा? रानी विक्टोरिया के घोषणा के बाद। क्या पूरे पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हो? चलिए नेक्स्ट की देखते हैं। सॉरी, यहाँ पर और क्वेश्चन रह ही गया था। मस्तान शाह वली की दरगाह पर आयोजित होने वाला मेला निम्नलिखित में से कौन सा है? धामोनी उर्स जो है मस्तान शाह वली के दरगाह पर आयोजित होने वाला मेला है। तराइन की पहली लड़ाई डैश में लड़ी गई थी। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन की पहली लड़ाई लड़ी गई थी। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद हमें धन विधेयक का विवरण देता है? अनुच्छेद 110 जो है हमें धन विधेयक का विवरण देता है। द्विवार्षिक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक ईपीआई 2020 के बारहवें संस्करण में भारत का कौन सा स्थान था? एक सौ अड़सठवां स्थान था। चलिए नेक्स्ट शिफ्ट के कंटिन्यू करते हैं। निम्नलिखित राष्ट्रवादी नेताओं में से किसे देशबंधु के नाम से जाना जाता है? चित्तरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। भारत में शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त करने वाली पहली भाषा निम्नलिखित में से कौन सी थी? तमिल भाषा जो है भाषा प्राप्त करने वाली शास्त्रीय भाषा सबसे पहली भाषा थी। किस देश के सहयोग से गीतांजलि साहित्य पुरस्कार प्रदान किया जाता है? फ्रांस के सहयोग से गीतांजलि साहित्य पुरस्कार प्रदान किया जाता है। निम्नलिखित में से किस कंपनी ने टॉक बैक नामक एक ब्रेल कीबोर्ड विकसित किया है? गूगल ने टॉक बैक नामक एक ब्रेल कीबोर्ड विकसित किया है। निम्नलिखित में से कौन सी कृति बर्नार्डिन एवरिस्टो ने लिखी है? गर्ल वुमन अदर ने, गर्ल वुमन अदर जो है कृति बर्नार्डिन एवरिस्टो ने लिखी है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना बैंक खातों के सभी धारकों को डैश का जीवन बीमा कवर प्रदान करता है। दो लाख का जीवन जीवन बीमा कवर प्रदान करता है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर अपनी आधारशिला रखे जाने के तुरंत बाद बहमनी सल्तनत की राजधानी बन गया था? अहसनाबाद जो है क्या बन गया था? इसकी बहमनी सल्तनत की राजधानी बन गया था। निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना नदी की सहायक नदी है? चंबल नदी जो है यमुना नदी की सहायक नदी है। की चोटें नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सलमान रुश्दी द्वारा की चोटें नामक पुस्तक लिखा गया है। क्योटो प्रोटोकॉल नियमों के तहत छह प्रदूषकों में से एक निम्नलिखित में से कौन सा है? पर फ्लोरोकार्बन जो है उनमें से एक है। निम्नलिखित में से किस खेल के साथ सुल्तान अल अल अजलन शाह कप संबंधित है, हॉकी से संबंधित है। सुल्तान अजलन शाह कप जो है हॉकी से संबंधित है। भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का पद किस वर्ष से सृजित किया गया था? उन्नीस सौ अंठानवे से सृजित किया गया था। भारत में मूल्य वर्धित कर किस वर्ष में लाया गया था? दो हज़ार पाँच में मूल्य वर्धित कर लाया गया था, यानी कि वैट टैक्स जो है दो हज़ार पाँच में लाया गया था। निम्नलिखित में से किस राज्य ने हरित हरम के नाम से एक वृक्ष वृक्षारोपण कार्यक्रम लागू किया है? तेलंगाना सरकार ने लागू किया है। निम्नलिखित में से कौन सा जल जल में घुलनशील ऐसा एकमात्र विटामिन है जिसे कई वर्षों तक यकृत में संग्रहित किया जा सकता है? विटामिन बी ट्वेल्व जो है एकमात्र विटामिन है जो किसमें घुलनशील है? जल में घुलनशील है और साथ में यकृत में संग्रहित किया जा सकता है। पतेती या पश्चाताप का दिन डैश कैलेंडर के एक महत्वपूर्ण दिन है, पारसी का एक महत्वपूर्ण दिन है। निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने लिच्छवी वंश की लड़की से विवाह किया था? चंद्रगुप्त फर्स्ट ने लिच्छवी वंश की लड़की से विवाह किया था। स्पीति नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? सतलुज की सहायक नदी कौन है? स्पीति नदी। कजली पेंटिंग जिसमें ब्रश का उपयोग नहीं किया जाता है पारंपरिक रूप से निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? राजस्थान से संबंधित है कजली पेंटिंग। भारत में कृषि उत्पादों के लिए मौजूदा मंडियों को एकीकृत करने के उद्देश्य से बना एक अखिल भारतीय इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पोर्टल निम्नलिखित में से कौन सा है? ई नाम पोर्टल है। फॉलिक अम्ल का दूसरा नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? तेरोई ग्लूटो ग्लो ग्लूटेमिक अम्ल जो है फॉलिक अम्ल का दूसरा नाम होता है। तो चलिए नेक्स्ट शिफ्ट के कंटिन्यू करते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 के अनुसार राज्यसभा के सदस्यों की कुल संख्या डैश से अधिक नहीं हो सकती है। अढ़ाई सौ से अधिक राज्यसभा की सीट नहीं हो सकती है। कॉर्निया के पीछे पाए जाने वाले ऊतक के रंगीन वलय को किस नाम से जाना जाता है जो पुतली के आकार को समायोजित करके आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है? आइरिस यानी कि पुतली ही नियंत्रित करता है। ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, इसलिए यह आइरिस आपको ध्यान रखना है। रुक्मिणी देवी अरुंडेल निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से संबंधित है? भरतनाट्यम से संबंधित है रुक्मिणी देवी अरुंडेल। भारत सरकार ने मौजूदा सामान्य बिक्री कर को भारतीय कराधान प्रणाली में बदलने के लिए किस वर्ष में मूल्य वर्धित वर्धित कर यानी कि वैट को अप्रत्यक्ष कर के रूप में लागू किया है? 2005 के रूप में, यानी कि वैट जो यहाँ पर यह भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, वैट टैक्स जो है 2005 से लागू किया गया था। जोड़ों के बीच मौजूद द्रव जो जोड़ों की गति को आसान बनाता है को किस नाम से जाना जाता है? साइनोवियल द्रव के नाम से जाना जाता है, जो जोड़ों के बीच मौजूद द्रव होता है।
मुगल प्रांतीय प्रशासन में आमतौर पर दीवानी का अर्थ क्या होता है? राजस्व प्रशासन होता है दीवानी का अर्थ। नहरकटिया तेल क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? असम में स्थित है नहरकटिया तेल क्षेत्र। रे, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट यानी कि आरटीजीएस माध्यम से न्यूनतम कितनी राशि प्रेषित की जा सकती है? दो लाख रुपया जो न्यूनतम राशि प्रेषित किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र आमतौर पर ऊर्ध्वाधर स्थिति में और एक मुड़े हुए धनुष से बजाया जाता है? सारंगी वो है, वो कौन सा है? यहाँ पर वाद्य यंत्र सारंगी हो जाएगा। मौर्य राजवंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ जो था मौर्य वंश का अंतिम राजवंश था। All all England open badminton championship 2020 में पुरुष एकल का खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता था? विक्टर एक्सेलसन ने जीता था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार ब्रिटिश अधिकारी माइकल ओडायर की हत्या निम्नलिखित में से किसने किया था? ऊधम सिंह ने किया था। लोहे का वह कौन सा गुण है जिसके कारण गर्म लोहे के टुकड़े को पीटकर चाकू का रूप दिया जा सकता है? आघात वर्धनीयता है। उन्नीस सौ उनासी में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग की अध्यक्षता डैश के द्वारा की गई थी, बीपी मंडल के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लूकोज और ग्लाइकोजन भंडारण के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले एक जटिल कार्बोहाइड्रेट और एमिनो अम्ल का प्रोटीन में परिवर्तित करता है? यकृत परिवर्तन करता है। भारत दुनिया के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग है? दो प्रतिशत भाग है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जैन त्यौहार है जो श्वेतांबर समुदाय के द्वारा आठ दिनों के लिए मनाया जाता है और दिगंबर समुदाय द्वारा दस लक्षण पर्व के रूप में दस दिनों के लिए मनाया जाता है? पर्युषण पर्व जो है मनाया जाता है। वाहनों में हेडलाइट के रूप में निम्नलिखित में से किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का उपयोग वाहनों के हेडलाइट में किया जाता है और पीछे के दृश्य देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में स्थित है कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता निम्नलिखित में से कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। तो चलिए नेक्स्ट शिफ्ट के कंटिन्यू करते हैं। विश्व के किस भाग में सितंबर 2020 की स्थिति के अनुसार जनसंख्या का सर्वाधिक घनत्व है? दक्षिण मध्य एशिया में सर्वाधिक जनसंख्या का घनत्व है। यदि दो बल विपरीत दिशाओं से किसी पिंड पर कार्य करते हैं तो उस पर कार्य करने वाले शुद्ध बल का परिमाण दोनों बलों के परिमाण का अंतर होता है। एस अगेंस्ट ऑड्स किसकी आत्मकथा है? सानिया मिर्जा की आत्मकथा है एस अगेंस्ट ऑड्स। रतवाई भारत की डैश जनजातियों से संबंधित एक नृत्य रूप है। मेवाती जनजातियों से संबंधित एक नृत्य रूप है रतवाई। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 ईस्वी में भारत में पहला यूरोपीय किला बनाया था? पुर्तगालियों ने बनाया था।
वल्लम कली किस तरह का पारंपरिक खेल है? वल्लम कली जो है नौकायान का एक पारंपरिक खेल है जो केरल राज्य में मनाया जाता है, इसको भी आप याद रख लीजिएगा। कोयला भंडार के मामले में अप्रैल 2020 की स्थिति के अनुसार दुनिया में भारत का डैश स्थान था, पांचवा स्थान था। निम्नलिखित में से कौन सा वह आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं? नाइट्रोजन का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा निम्न श्रेणी का भूरा कोयला है जो आर्द्रता की उच्च मात्रा को कारण कोमल होता है? लिग्नाइट के कारण होता है। चालुक्य राजवंश ने वातापी में शासन किया, वो जो आधुनिक समय में डैश भारतीय राज्य में था, कर्नाटक राज्य में था। रानी रुद्रमा देवी डैश राजवंश की प्रसिद्ध शासक थी, काकतीय राजवंश की प्रसिद्ध शासक थी रानी रुद्रमा देवी। कौन सा भारतीय लॉन टेनिस खिलाड़ी उन्नीस सौ चौवन में विंबलडन में लड़कों का एकल खिताब जीतने वाला पहला एशियाई खिलाड़ी बना? रामनाथन कृष्णन बना। आंख के पारदर्शी अग्रभाग को क्या कहा जाता है? कॉर्निया कहा जाता है। एक कागज जिसमें बैंक के किसी व्यक्ति के खाते में से किसी अन्य व्यक्ति जिसके नाम पर इसे जारी किया गया है को एक विशिष्ट राशि का भुगतान करने का निर्देश दिया जाता है, उसे क्या कहा जाता है? चेक कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन लहसुन और प्याज में मौजूद मुख्य सक्रिय सल्फ्यूरिक युक्त यौगिकों में से एक है? एलिसिन होता है, जो लहसुन और प्याज में एलिसिन होता है। किस भारतीय शहर को नवंबर 2017 में संगीत में उसके योगदान के लिए यूनेस्को के सृजनात्मक शहर के रूप में शामिल किया गया था? चेन्नई को शामिल किया गया था। मोया अवांद्रू किस भारतीय राज्य का पारंपरिक भोजन है? त्रिपुरा का है। मोया अवांद्रू कहाँ का है? त्रिपुरा का एक प्राकृतिक भोजन है, पारंपरिक भोजन है। कौन सा राज्य 2016 में भारत में पूरी तरह से जैविक खेती वाला पहला राज्य बन गया? सिक्किम जो है पूरी तरह से जैविक खेती वाला पहला राज्य बन गया। पोचमपल्ली इकत साड़ियाँ और ऐसी पोशाक सामग्रियाँ जो अपने पारंपरिक ज्यामितीय पैटर्न के लिए प्रसिद्ध डैश राज्य से संबंधित है, तेलंगाना राज्य से संबंधित है पोचमपल्ली इकत साड़ियाँ। ग्रीष्मकाल में रात के पहले प्रहर में दिखाई देने वाले प्रसिद्ध तारामंडल को किस नाम से जाना जाता है? सप्तर्षि तारामंडल के नाम से जाना जाता है। भारत और पाकिस्तान ने डैश पर हस्ताक्षर किए थे जिसके तहत दोनों देशों मतभेदों और विवादों के द्विपक्षीय रूप से सुलझाने पर सहमत हुए थे, शिमला संधि के तहत। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के तहत प्रति वरिष्ठ नागरिकों को निवेश की अधिकतम राशि कितनी है? पंद्रह लाख रुपए अधिकतम राशि है। भारत ने किस वर्ष में तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को दलाई लामा को आश्रम दिया था? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में आश्रम दिया था। निम्नलिखित में से किसने कैरा जिला सहकारी दुग्ध उत्पादन संघ लिमिटेड के कार्य को विस्तार करने में मदद की जिससे वह श्वेत क्रांति का अग्रदूत बन गया? वर्गीज कुरियन को श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है।
निम्नलिखित में से किसे अक्टूबर 2019 में लद्दाख के पहले उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था? राधा कृष्ण माथुर को नियुक्त किया गया था। चलिए नेक्स्ट शिफ्ट कंटिन्यू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मद भारत के चालू खाता शेष के को प्रत्यक्ष तौर पर प्रभावित नहीं करता है? राजस्व आय जो है भारत के चालू खाता शेष को प्रभावित नहीं करता है। विक्रमादित्य सिक्स जिनके दरबारी कवि बिल्हण ने उसकी जीवनी लिखी थी, डैश राजवंश के शासक थे, चालुक्य राजवंश के थे। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किसे त्योहार किस त्यौहार को मणिपुरी नववर्ष के रूप में जाना जाता है? चेरेवा नृत्य को मणिपुरी नववर्ष के नाम से जाना जाता है। निम्न में से कौन सा रोग फ्लेविवायरस के कारण नहीं होता है? पोलियो जो है फ्लेविवायरस के कारण नहीं होता है। विश्व का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट निम्नलिखित में से कौन सा है? विंबलडन जो है विश्व का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है। 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति निम्नलिखित में से कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद थे 1975 के राष्ट्रीय आपातकाल के घोषणा के समय। पदार्थ की निम्नलिखित में से किस अवस्था को बोस आइंस्टीन कंडेंसेट के नाम से भी जाना जाता है? पंचम प्रक्रिया को जाना जाता है। कार्बन के कुल कितने प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं? तीन समस्थानिक होते हैं। क्रोमाइट नामक खनिज का वैज्ञानिक नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? आयरन क्रोमियम ऑक्साइड है। निम्नलिखित में से कौन सा सिलिकॉन डाइऑक्साइड का एक गुण है? इसका गलनांक उच्च होता है। भारतीय संविधान के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य छह वर्ष की अवधि के लिए या डैश वर्ष की आयु पूरा होने तक पद पर रहता है। छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, ये दोनों सही होगा। संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत के वित्त आयोग का गठन डैश द्वारा किया जाता है, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। अरबपति वॉरेन बफे द्वारा संचालित फर्म निम्नलिखित में से कौन सा है? बर्कशायर हैथवे है जो अरबपति वॉरेन बफे द्वारा संचालित फर्म है। निम्नलिखित में से किस समय स्वयंसेवी संस्था ने दो हज़ार बीस के सामाजिक उद्यमिता के लिए स्कूल पुरस्कार जीता है? अरमान ने जीता है। In which of the following state is Tilaiya ultra mega power project locate, यानी कि Tilaiya ultra power mega project किस राज्य में स्थित है? झारखंड में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा पारंपरिक रूप से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहने वाला आदिवासी समूह नहीं है? ओंगे जो है समुदाय बिल्कुल ठीक है, जारवा भी ठीक है और सेंटिनलीज भी ठीक है, लेकिन मुंडा जनजाति जो है ये झारखंड की जनजाति है।
रानी रुद्रमा देवी का संबंध निम्नलिखित में से किस राजवंश से था? काकतीय राजवंश से था। ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। In which state is the Nokrek biosphere reserve located? Nokrek कहाँ का है? मेघालय में स्थित है नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व। ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अन्य तीन संगठनों की तुलना में पहले स्थापित किया गया था? ब्रह्म समाज जो तो जो था इन सभी से पहले स्थापित किया गया था। महादेव पहाड़ियाँ मुख्य रूप से किस राज्य में फैली हुई है? मध्य प्रदेश में है। महादेव पहाड़ियाँ किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। तो चलिए नेक्स्ट शिफ्ट कंटिन्यू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, डकवर्थ लुईस स्टर्न विधि निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? ये तो सभी को पता ही है, क्रिकेट से संबंधित है डकवर्थ लुईस स्टर्न विधि। डैश प्रकार की एक ऐसी धोखाधड़ी जहां अधिकृत बैंक लेन देन के दौरान डेबिट क्रेडिट कार्ड की जानकारी चुराने के लिए एक छोटे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है, स्किमिंग एक प्रकार की ऐसी धोखाधड़ी है। टोकामक नामक उपकरण निम्नलिखित में से किस प्रकार के ईंधन से संबंधित है? परमाणु से संबंधित है। प्रार्थना समाज के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? आत्मा रंग पांडुरंग प्रार्थना समाज के संस्थापक थे। असंतृप्त कार्बन यौगिक डैश के साथ जलते हैं, धुएं वाली पीली लौ के साथ जलते हैं। एक केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट एलिफेंट किस वर्ष शुरू किया गया था? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू किया गया था। योसांग नामक त्यौहार निम्नलिखित में से किस राज्य में पारंपरिक रूप से मनाया जाता है? मणिपुर में मनाया जाता है योसांग नामक त्यौहार। Speaking truth to power my alternative view नामक पुस्तक के लेखक कौन है? पी चिदम्बरम है, जो speaking truth to power my alternative view के लेखक हैं। अकबर द्वारा लड़ी गई निम्नलिखित लड़ाइयों में से कौन सी लड़ाई अन्य की तुलना में नवीनतम है? हल्दी घाटी की लड़ाई इन तीनों से सभी से नवीनतम है। अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार किसके किसके दिए किस लिए दिया जाता है? वन्य जीव संरक्षण के लिए अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है। हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा स्थल पाकिस्तान में स्थित नहीं है? सूरत गोगोई जो पाकिस्तान में स्थित नहीं है, लेकिन कोट कोटदा दीजिए ये भी है, बालाकोट भी है और चन्हूदड़ो, ये तीनों पाकिस्तान में, लेकिन सुरकोटदा जो है ये पाकिस्तान में नहीं है। राष्ट्रीय एकता परिषद की पहली बैठक किस वर्ष में हुई थी? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में राष्ट्रीय एकता परिषद की पहली बैठक हुई थी। ओडिशा के बरगढ़ जिले में निकाली जाने वाली धनु यात्रा विष्णु के निम्नलिखित में से किस अवतार को समर्पित है? भगवान कृष्ण को समर्पित है। निम्नलिखित में से कौन सा हमारे सौरमंडल का बौना ग्रह है, यानी कि ड्वार्फ प्लैनेट है? मेकमेक जो है हमारे सौरमंडल का बौना ग्रह है।
दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी कि सार्क की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में सार्क की स्थापना किया गया था और इसका मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू में है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रेफाइट का एक पूर्ण एक गुण नहीं है? इसका गलनांक निम्न होता है, ये ग्रेफाइट का एक गुण नहीं है। पाकिस्तान निम्नलिखित में से किस नदी पर डायमर भाषा नामक बांध का निर्माण कर रहा है? सिंधु नदी पर कर रहा है डायमर भाषा नामक बांध का निर्माण। निम्नलिखित में से कौन सी आर्द्रभूमि केरल में स्थित है? शास्तक मोट शास्तम कोटा झील जो है आर्द्रभूमि केरल में स्थित है। दो हज़ार उन्नीस में द म्यूजिक एकेडमी द्वारा नृत्य कलानिधि की उपाधि से सम्मानित प्रियदर्शनी गोविंद एक डैश प्रसिद्ध नृत्यांगना है, भरतनाट्यम की नृत्यांगना है। सितंबर 2021 तक के आंकड़े के अनुसार नीति आयोग के सीईओ को कौन है? अमिताभ कांत जो है नीति आयोग के सीईओ हैं। किसेराइट निम्नलिखित में से किस खनिज का अयस्क है? मैग्नीशियम का अयस्क है किसेराइट। केंद्रीय खेल मंत्रालय ने खेलो इंडिया योजना के पहले चरण में आठ राज्यों में Khelo India centre for excellence स्थापित करने का निर्णय लिया। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इन आठ राज्यों में शामिल नहीं है? आंध्र प्रदेश इन आठ राज्यों में शामिल है, लेकिन ओडिशा, कर्नाटक, नागालैंड ये तीनों शामिल है। सोलहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन थे? कमलनाथ थे सोलहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर। निम्नलिखित लघु नामों में से कौन सा भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली का संचालन करने वाला एक प्रमुख अम्ब्रेला संगठन है? एनपीसीआई है। चलिए नेक्स्ट पे कंटिन्यू करते हैं। भारतीय संविधान में संविधान संशोधन का प्रस्ताव निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से लिया गया है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन दिया गया है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा निम्नलिखित में से कौन सा है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा जो है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। Kundalini the mother of the universe पुस्तक किसने लिखी है जिसमें ललिता सहस्त्रनाम का अंग्रेजी अनुवाद शामिल है? ऋषि सिंह घेरवाल ने लिखा है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्कीस किससे संबंधित है? जीवन का अधिकार से संबंधित है। डैश में भारत सरकार के एक कार्यकारी निर्णय द्वारा योजना आयोग की स्थापना किया गया था। 1950 ईस्वी में योजना आयोग का स्थापना किया गया था। फिल्म निर्माता उत्पल बोर बोरपुजारी की documentary song of the dash Naga जनजातियों के लोकगीतों और संस्कृति पर आधारित है। ब्लू हिल्स नागा जनजातियों के द्वारा स्थापित है। निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्तर भारत की खरीफ की फसल है और दक्षिण भारत की रबी की फसल है? तिल जो है उत्तर भारत की खरीफ की फसल है और दक्षिण भारत की रबी की फसल है।
अर्थशास्त्र के संदर्भ में ईपीएफ में पी का अर्थ क्या होता है? प्रोविडेंट होता है। 320 ईस्वी से 550 ईस्वी के बीच किस राजवंश ने भारत पर शासन किया था? गुप्त राजवंश ने शासन किया था। कौन सी मृदा उत्तरी मैदानों और नदी घाटियों में फैली हुई है और भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग 40 परसेंट क्षेत्र घेरे हुआ है? जलोढ़ मृदा घेरे हुआ है। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को मापने की इकाई क्या होती है? एंगस्ट्रम होती है, यानी कि एंगस्ट्रम से प्रकाश के तरंग दैर्ध्य को मापा जाता है। बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ला लीगा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। ला लीगा ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है। रऊफ और हिकत डैश के नृत्य रूप है। जम्मू कश्मीर के नृत्य रूप है रऊफ और हिकत। निम्नलिखित में से कौन सा वेद संगीत से संबंधित है? सामवेद जो है संगीत से संबंधित है। भारत के संविधान का कौन सा भाग संघ एवं केंद्र राज्यों के बीच संबंधों से संबंधित है? भाग ग्यारह जो है केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है। कोशिका फीड फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था? एल ई वाटरमैन ने कोशिका फीड फाउंटेन पेन का आविष्कार किया था एल ई वाटरमैन ने। शिशु मृत्यु दर आईएमआर किसी वर्ष विशेष पैदा विषय में पैदा हुए एक हजार जीवित बच्चों के अनुपात में उन शिशुओं की संख्या को इंगित करता है जिनकी मृत्यु डैश की आयु से पहले हो जाती है, एक साल से पहले हो जाती है। चेचक के टीके की खोज किसने किया था? एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक के टीके की खोज की गई थी। निम्नलिखित में से किस खेल से अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित है? एथलेटिक्स से संबंधित है अंजू बॉबी जॉर्ज। विटामिन के की कमी से हमारे शरीर में डैश होता है, रक्त के थक्के की जमने में देरी होती है विटामिन के की कमी के कारण। पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1526 ईस्वी में पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी। कोलकली किस राज्य के पारंपरिक लोक नृत्यों में से एक है? केरल के लोक नृत्यों में से एक है कोलकली। पंडवानी डैश का सबसे प्रसिद्ध लोकगीत रूप है। छत्तीसगढ़ का पंडवानी जो है सबसे लोक लोकगीत नाट्य है। बियॉन्ड द लाइन्स पुस्तक के लेखक कौन है? कुलदीप नायर जो है बियॉन्ड द लाइन पुस्तक के लेखक हैं। तो पूरे पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। आपको रोज एक एक वीडियो मिल जाएगा। इससे प्रीवियस ईयर दो हज़ार इक्कीस, उन्नीस और यहाँ पर टोटल बाईस, बाईस का कितना शिफ्ट का है? टोटल अड़तालीस शिफ्ट का है और इक्कीस का बयालीस शिफ्ट का और उन्नीस का उनचालीस शिफ्ट का, यानी कि तीनों साल का एमटीएस का जीके का क्वेश्चन आपको कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद सीएचएसएल का भी मिल जाएगा और उसके बाद सीजीएल का भी मिल जाएगा आपको, यानी कि सभी प्रीवियस ईयर कर लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा नंबर बढ़ जाएगा, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। और static gk का भी, भी क्वेश्चन हम करा देंगे और साथ में लूसेंट का भी सीरीज आपको मिल जाएगा जीके के, और जीके को लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। और रीजनिंग का भी आपको लगातार क्वेश्चन वीडियो मिल रहा है, तो प्लीज़ उस वीडियो को भी आप जाकर देख सकते हैं, प्ले लिस्ट बना हुआ है। और जो लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए, ठीक है। आपको इस चैनल पर प्रीवियस ईयर रीजनिंग के सोल्यूशन जीके के क्वेश्चन मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।